Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आसाम स्टेट पोर्टल की स्टेट लेवल रिक्रूटमेंट के बारे में और इसके online form fill up process के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है स्टेट लेवल रिक्रूटमेंट कमीशन में, ये आपके क्लास थर्ड पोस्ट के लिए और क्लास फोर्थ पोस्ट के लिए आपके निकाली गई है, जिसमें क्लास थर्ड जो पोस्ट है इसका अप्लाई लिंक स्टार्ट हो गया है और क्लास फोर्थ का जो लिंक है वो 11 अप्रैल को मिड नाइट से आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं और इस रिक्रूटमेंट या नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले नोटिफिकेशन को ध्यान से चेक ज़रूर करें। अगर आप यहाँ पर एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर फ्रेंड्स इसके फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है। क्योंकि अभी यहाँ पर लिंक एक्टिवेट है क्लास थर्ड पोस्ट का, तो आप इस पर दिए गए अप्लाई हेयर पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन एंड लॉगिन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। साथ में एक एफएक्यू भी आपको दिया गया है। जैसे अगर आपके पास एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज रजिस्टर नंबर नहीं है, उस कंडीशन में आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएट हैं और डिग्री या डिप्लोमा आपके पास कंप्यूटर पर है तो आप कितनी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो जो भी एफएक्यू आप यहाँ चेक करते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं, वो एफएक्यू आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो आप दिए गए इस रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको इंस्ट्रक्शंस को रीड आउट करना है और उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए तीन ऑप्शंस हैं। सबसे पहले है registration number of employment exchange of Assam. तो आपका यहाँ पर देखिए आसाम के कैंडिडेट जिनका एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन है वो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर देंगे। आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर आपको देना है और उसके बाद सेंड ओटीपी करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आप यहाँ पर फिल करेंगे और उसके बाद वेरीफाई करेंगे उस ओटीपी को। ओटीपी को वेरीफाई करने के बाद ही आप यहाँ से जो नेक्स्ट टैब है इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप लॉगिन हो जाएंगे डैशबोर्ड पर। अब लॉगिन होने के बाद यहाँ पर देखिए सबसे पहले है टाइप ऑफ पोस्ट या कैटेगरी ऑफ पोस्ट। आप एक पोस्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, दो कर सकते हैं, तीन कर सकते हैं या फिर सभी कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पर मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन डिग्री की, जो कि आपके accountant, cashier, junior assistant, LDA, stenographer के लिए है। ग्रेजुएशन डिग्री, डिप्लोमा या डिग्री इन कंप्यूटर साइंस के साथ है, तो यहाँ पर उन पोस्ट का नाम आपको दिया गया है। जहां पर मिनिमम क्वालिफिकेशन एचएलसी या उसके इक्विवेलेंट है, तो उसका जो आपको यहाँ पर पोस्ट का नाम है वो आपको दिया गया है। और यहाँ पर ड्राइवर पोस्ट जो है उसके लिए एचएलसी या उसके इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन ड्राइविंग लाइसेंस के साथ आपके पास होना चाहिए। अब आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें उस पर आप यस कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको उस पोस्ट के सामने दिए गए ऑप्शन पर यस करना होगा। आप चाहें मल्टीपल सेलेक्ट कर सकते हैं, आप चाहें तो सिंगल भी सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी में आप यहाँ पर नो नो कर देंगे जिनमें भी आप अप्लाई नहीं करना चाहते। तो मैं भी सिर्फ डेमो फॉर्म फिल कर रहा हूँ, आप यहाँ पर मल्टीपल भी फॉर्म अप्लाई करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर सबसे पहले दिया गया है आपका नाम, तो आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। आपका जो फादर नेम है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद अगर आपके पति या पत्नी है तो आप स्पाउस नेम दे सकते हैं। इसके बाद है मदर नेम जो कि आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद है आपका डेट ऑफ बर्थ, तो आप यहाँ पर जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट करेंगे। आपका जेंडर सेलेक्ट करेंगे। आपकी कैटेगरी कौन सी है, जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप दिव्यांग कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर पाएंगे, जिसमें परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी और आपका टाइप ऑफ डिसेबिलिटी क्या है, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। एक्स सर्विसमैन है तो आप यस या नो कर सकते हैं। रिलीजन आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट ऑप्शन है आपके एड्रेस का। तो यहाँ पर देखिए परमानेंट एड्रेस इन्फॉर्मेशन आपसे पूछी गई है जो कि आपका परमानेंट है जहाँ के डॉक्यूमेंट्स आपके हैं। तो यहाँ पर आपको एड्रेस लाइन वन टू थ्री आप देंगे। इसके बाद सिटी का नाम, आपके पुलिस स्टेशन का नाम, पिन कोड और आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो कौन सा है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ये फ्रेंड्स आपको आपका जो एड्रेस है वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपको मिलता है टिक का ऑप्शन। तो अगर आपका परमानेंट प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो आप क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप मैनुअल एंट्री भी कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको आपकी मेल आईडी एंटर करनी है, तो आपकी जो भी active and valid mail ID है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका आधार कार्ड नंबर आपसे मांगा गया है, अपने आधार कार्ड नंबर आप दे सकते हैं। इसके बाद प्रेफरेंस ऑफ डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है रिटन एग्जामिनेशन के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मल्टीपल आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शंस मिल जाते हैं, आप जहाँ पर भी अपनी प्रेफरेंस देना चाहें वो आप प्रेफरेंस यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद है क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पर देखिए क्वालिफिकेशन में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एचएलसी, एचएसएलसी या फिर graduation degree, diploma in computer science, degree in computer science को एनी अदर हायर क्वालिफिकेशन अपने अकॉर्डिंग आप दे सकते हैं। अब यहाँ पर है मार्क्स ऑब्टेन, कितने नंबर्स आपने यहाँ पर गेन किए और ये कितने में से गेन किए हैं इसकी जानकारी आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी। इसके बाद आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है वो आपको देना है, आपका नेम ऑफ स्कूल क्या है ये आपको जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। इसके बाद आपका बोर्ड का नाम क्या है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद नीचे फ्रेंड्स एक ऑप्शन है एचएलसी का, तो यहाँ पर आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स से आपने किस में पास आउट किया है वो आप सेलेक्ट करेंगे। Marks obtain, total marks, year of passing, name of school, आपके आसाम बोर्ड या फिर जो भी बोर्ड या सीबीएसई बोर्ड जिससे भी आपने इसको पास आउट किया है। आपकी ग्रेजुएशन डिग्री इनमें से कौन सी है, इनमें से है तो ठीक है, नहीं तो आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ पर सेम आपके नंबर्स कितने आपने गेन किए हैं, ईयर ऑफ पासिंग क्या है, आपके कॉलेज का नाम क्या है और यूनिवर्सिटी का नाम क्या है वो आप देंगे।
डिप्लोमा है आपके पास कंप्यूटर साइंस में, आप कितने मंथ का है, कितने ईयर का है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। डिग्री है तो आप डिग्री सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई अदर क्वालिफिकेशन है तो आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है आपकी क्वालिफिकेशन पर, उसके अकॉर्डिंग ही आप जानकारी यहाँ पर फिल करने वाले हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है medium of instruction for the question booklet of written test. तो आप इनमें से जो भी आप यहाँ पर मीडियम चूज करना चाहें वो कर सकते हैं। टाइपिंग सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आप यस कर सकते हैं और शॉर्ट हैंड टाइपिंग सर्टिफिकेट आपके पास है तो आप यस कर सकते हैं। अगर आपके पास शॉर्ट हैंड टाइपिंग आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है या फिर टाइपिंग सर्टिफिकेट नहीं है तो आप इसमें भी नो कर पाएंगे। इसके बाद है ड्राइविंग लाइसेंस, अगर आपके पास है तो यस कर सकते हैं। आपका लाइसेंस नंबर, लाइसेंस की वैलिडिटी, लाइसेंस किस तरह का है, एचएमवी है, एलएमवी है और किसने ये इशू किया है, तो आपके ड्राइविंग लाइसेंस पर ये जानकारी मिल जाती है। नहीं है तो आप नो कर देंगे। इसके बाद फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करने हैं, तो साइज आपको दिया गया है यहाँ पर, इस साइज से कम आपको यहाँ पर फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं। क्लिक here पर आप क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर अपलोड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखिए बनाना है पासवर्ड, तो आप यहाँ पर पासवर्ड बनाएंगे। पासवर्ड कम से कम आपके आठ कैरेक्टर का यहाँ पर होना चाहिए। अल्फा न्यूमेरिकल कोशिश कीजिए पासवर्ड बनाने की। इसके बाद आप यहाँ से डाटा को डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद प्रीव्यू टू वेरीफाई पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी डाटा आपने जो है फिल की है उसकी जानकारी आप चेक कर सकते हैं और उसके बाद आप इस ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलता है सबमिट का। अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है आप उसे सही कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे यहाँ से सबमिट कर देंगे। पर प्रीव्यू को ध्यान से चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको लगता है कोई गलती है, प्रीव्यू को चेक करने के बाद आप उसे सही कर लें, नहीं तो आप इसे सबमिट करेंगे और पेमेंट पर चले जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो पेमेंट गेटवे है वो ओपन हो जाएगा। पेमेंट गेटवे में आपको credit card, debit card, net banking का ऑप्शन मिल जाता है, या फिर आप यूपीआई से भी पेमेंट करना चाहें तो कर सकते हैं। बाकी कोशिश कीजिए नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, आप इनमें से कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करें, उस कार्ड की डिटेल्स को यहाँ पर आप फिल करें और उसके बाद मेक पेमेंट करें। पेमेंट एक बार आपका वेरीफाई हो जाएगा, उसके बाद फ्रेंड्स आप अपना जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास आप रख पाएंगे फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की फ्रेंड्स Assam Direct Recruitment 2022 जो कि स्टेट लेवल रिक्रूटमेंट है, क्लास थर्ड पोस्ट के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हमने बात की इस वीडियो में। बाकी की जानकारी आप फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.